हेलो गाइज, इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है फाइव परसेंटर ने, जो कि एक प्रॉप फर्म है जो ट्रेडर्स को फंड प्रोवाइड करती है। तो अगर आप ट्रेडर हैं और आपके पास फंड नहीं है तो आप इस फर्म को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप इनके प्रोग्राम चूज कर सकते हैं, या तो आप इंस्टेंट फंडिंग वाला प्रोग्राम ले सकते हैं या बूट कैंप वाला प्रोग्राम ले सकते हैं। तो आप जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहां से रजिस्टर कर सकते हैं, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। Hello guys, welcome to Forex Salary channel और इस वीक के फॉरेक्स मार्केट analysis में स्वागत है। ब्रोकर्स के लिए जैसे मैंने बताया हुआ है, आप मेरी वेबसाइट पर जा सकते हैं forex salary connect dot com और यहाँ पर फॉरेक्स ब्रोकर सेक्शन में आप देख सकते हैं जो भी मैंने रिकमेंडेड ब्रोकर दिए हैं उनके लिंक वहाँ पर दिए हुए हैं, आप वहाँ पर अकाउंट खोल सकते हैं अगर आप मेरी मेंबरशिप में खोलना चाहते हैं, जैसे कि एक्सनेस, टिकमिल या एफ एक्स टी एम। और ये वीडियो बनाया हुआ है जो आप देख सकते हैं कि कौन सा ब्रोकर मैं मेनली यूज़ करता हूँ इन इंडिया में। और बाद में फिर आपको कोई इशू आता है डिपॉजिट विड्रॉल में, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूँगा। फोरकास्ट analysis में देखें यहाँ पर तो हम गोल्ड में देखें सबसे पहले अगर आप देखें हम फोर आवर के चार्ट में हैं। पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर आप देखिए फिफ्थ सितंबर, यहाँ पर हम थे सेकंड फिफ्थ सितंबर के आसपास। मैंने कहा था सपोर्ट बहुत नीचे है जो हमारी वन सिक्स एट जीरो है, ये इंपॉर्टेंट है। मार्केट यहीं से ऊपर जाए, टारगेट इससे ऊपर मत रखिएगा, उसके बाद फिर नीचे जा सकती है, दोबारा से रिटेस्ट करके ऊपर की तरफ हम मार्केट में मूव देखेंगे। आप देखिए मूव इतना बड़ा नहीं हुआ है, मार्केट यहाँ से वही ऊपर की तरफ गई, अगेन नीचे सेम लेवल को टेस्ट किया, सपोर्ट तक नहीं गई है और दोबारा से मार्केट सेम कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जा रही है। अब नेक्स्ट वीक में गोल्ड में हम क्या मूवमेंट देख सकते हैं, तो हमारी जो सपोर्ट है वो वन सिक्स नाइन जीरो के आसपास है, जो नीचे की सपोर्ट है, और जो हमारा ऊपर का लेवल है वन सेवन सिक्स जीरो है। तो अभी जो मार्केट है आप देख सकते हैं हम एक चैनल के अंदर यहाँ पर मूव कर रहे हैं। तो जब तक हमारा ये एरिया सेवनटीन हंड्रेड का है, हम इससे ऊपर ऊपर हैं, चैनल के अंदर हैं, आप इसमें बाय के लिए अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। टारगेट अगेन वन सेवन फोर जीरो, same नीचे आए, आप इसमें ऊपर की तरफ वन सेवन सिक्स जीरो की मूवमेंट देख सकते हैं। कंडीशन ये है कि यूएसडी में वीकनेस रहे, अगर यूएसडी में स्ट्रांगनेस आती है हम इस लेवल को ब्रेकआउट कर सकते हैं और वन सिक्स नाइन जीरो या फिर वन सिक्स सेवेंटी के एरिया को हम यहाँ दोबारा से रिटेस्ट कर सकते हैं और फिर दोबारा से मार्केट में अप मूवमेंट आए। मैं एक्सपेक्ट करूंगा मार्केट चैनल में वन सेवनटीन हंड्रेड का लेवल इससे ऊपर रहे और हम बाय की अपॉर्चुनिटी यहाँ पर देख सकते हैं। अगला पेयर गाइस हमारा सिल्वर, यहाँ पर आप देखें अगेन हम सेकंड सितंबर के आसपास थे, मैंने कहा था हम यहाँ से मार्केट में ऊपर कर रहे हैं, रिट्रेसमेंट करते हुए आ रहे हैं, एक सॉलिड मूव हुआ था। अगर हम चैनल के अंदर यहाँ पर चल रहे हैं तो आप टारगेट आप यहाँ पर ये रखिएगा, अगर आप चैनल को ब्रेक करें फिर हम नीचे की तरफ मूवमेंट देखेंगे। आप देखिए मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ गई है और कहाँ तक का टारगेट मैंने आपको दिया था एटीन पॉइंट एट फोर, और इसको भी ब्रेकआउट करें फिर हम बाय। अगर चैनल को ब्रेकआउट करता फिर हम नीचे के लिए डाउन की सपोर्ट देखते हैं जो आपका सिक्सटीन पॉइंट फिफ्टी सेवन का एरिया था। तो अभी मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ ही यहाँ पर मूव की है। अब नेक्स्ट वीक में हम क्या मूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो मार्केट आप देखिए यहाँ पर हम जो है एक चैनल के अंदर ही हो या आप जो भी कहें एक मूव कर रही है, स्लोली रिट्रेसमेंट ऊपर की तरफ दे रही है। अभी हमें जो ऑब्जर्व करना होगा हमारे लिए जो एरिया है वो अगेन 18.162, ये एरिया इंपॉर्टेंट है। जब तक मार्केट इससे ऊपर है हम बाय के लिए अपॉर्चुनिटी देखेंगे। आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं रिट्रेसमेंट यहाँ पर आए, इससे नीचे आए, यहाँ पर आए, बाय करिए। आप 19,500 तक का एरिया यहाँ पर आप टारगेट देख सकते हैं। अगेन दोबारा से रिट्रेसमेंट मिले तो आप 25,500 यहाँ तक के टारगेट देख सकते हैं। कंसीडर कि यूएसडी, जैसे मैंने गोल्ड के लिए बोला, यूएसडी में वीकनेस आती है। अगर यूएसडी स्ट्रॉन्ग रहता है हम दोबारा से प्रीवियस लेवल को रिटेस्ट कर सकते हैं, फिर हम दोबारा हम बाय की अपॉर्चुनिटी देखेंगे और ऊपर की तरफ मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगला फिर गाइस हमारा ऑयल, यहाँ पर आप देखें फिफ्थ सितंबर जो हम एक रेंज में एक सपोर्ट के आसपास थे। मैंने कहा था अगर हम इस सपोर्ट को यहाँ पर ब्रेक करेंगे, कोई रिटेस्टमेंट मिले, फिर हम बाय की अपॉर्चुनिटी देखेंगे, टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए रिट्रेसमेंट मिली, शार्प डाउन मूवमेंट, तो एक फ्रेक ब्रेकआउट आपको ऊपर की तरफ मिला, इस सपोर्ट को भी ब्रेक किया और कहाँ पर जो सपोर्ट मैंने बोली थी कि सॉलिड सपोर्ट जो है हमारे नीचे की तरफ 82 के आसपास है, दोबारा से फिर यहाँ से इसने जंप किया है। अब नेक्स्ट वीक में ऑयल में हम क्या मूवमेंट देख सकते हैं, तो गाइज यहाँ पर आप देखिए शार्प डाउन मूवमेंट्स एकदम से ऊपर की तरफ मिली है। अब हमें वेट करना होगा कि मार्केट यहाँ पर रिट्रेसमेंट दे, क्या वो थोड़ा नीचे आए इस लेवल के आसपास 83.65 या दोबारा से इस लेवल को रिटेस्ट करे, बाई की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। मार्केट यहीं से कंटिन्यूसली ऊपर जाए, आप 90 का पहला टारगेट रखिएगा 92.32 या फिर 96 यहाँ तक की हमारे ऊपर के टारगेट। इतना बड़ा अभी एक्सपेक्ट नहीं करूँगा कि मूव आपके पास यहाँ पर मिले, पर हम यहाँ से देख सकते हैं क्या वो यहीं से मार्केट ऊपर तक जाती है या थोड़ा रिट्रेसमेंट नीचे करके आए या पिछले लेवल को रिटेस्ट करे और फिर हम इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देखें। ऑयल में मैं बाई के लिए ही देखूंगा, बस वो देखना है कि मार्केट यहीं से मूव ऊपर की तरफ जाए या थोड़ा रिट्रेसमेंट करके वहां से ऊपर की तरफ मूवमेंट मिले। BitCOIN गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर आप देखें सेकंड सितंबर मार्केट पूरी तरीके से डेड थी एकदम से। यहाँ पर आप देखिए मैंने कहा था एक्सपेक्टेड मूव है, स्लोली स्लोली ऊपर जा सकती है और इस लेवल तक यहाँ पर मार्केट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये एक अच्छी सपोर्ट यहाँ पर बनती हुई नजर आ रही है। मार्केट ने इसको ब्रेक किया, फिर एकदम से मार्केट ऊपर की तरफ और सेम कहाँ पर वही टारगेट जो मैंने दिया। तो एक तरीके से आप कहें कि एक कैच प्ले मार्केट ने आपके साथ यहाँ पर खेला है और एकदम से मार्केट फिर सेम उसी डायरेक्शन में यहाँ पर आ चुकी है, क्योंकि वॉलेटिलिटी काफ़ी हो जाती है तो क्रिप्टो के जो पेयर्स हैं उनको थोड़ा केयरफुल यहाँ पर trade करना होता है। अब BitCOIN में आप देखिए यहाँ पर एक शार्प मूव मिला है ऊपर की तरफ, जो आपका लोवेस्ट लेवल 18,000 से 21,000, 3-4,000 तक का मूव यहाँ पर मिला है। कहाँ पर आ चुके हैं, एक रेसिस्टेंस एरिया में यहाँ पर आ चुके हैं। एक्सपेक्टेड मूव है रिट्रेसमेंट करे 19,000 तक का एरिया अगर हम यहाँ पर रिटेस्ट करें दोबारा से बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं 22 या फिर ऊपर का लेवल आपका जो है अभी 25,000 के आसपास है। अब देखना होगा वो यहाँ तक आए या यहीं से कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर की तरफ जाए या पूरा डेड हो जाती है। आप देखें एक शार्प मूव आता है, मार्केट डेड हो जाती है। वो यही हमें देखना होगा क्या यहाँ पर अब डेड होती है, स्लो रह जाती है, फिर कुछ मूव मिले वो भी नेक्स्ट वीक मिले, तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं यहाँ तक का मूव। उसके बाद फिर हम यहाँ पर इसमें बाय के लिए देख सकते हैं, नहीं तो यहीं से मार्केट ऊपर की तरफ जा सकती है।
अगला पेयर हमारा इथेरियम, यहाँ पर आप देखें अगेन सेकेंड सितंबर, यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ ही मूवमेंट कर रही थी। ये हमारी सपोर्ट एरिया था। टारगेट मैंने आपको बताया था कि मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जा सकती है, यहाँ तक का टारगेट आप रखिएगा। उसके बाद आप नीचे की तरफ मूवमेंट देख सकते हैं। आप देखिए मार्केट फिर यहाँ से डाउन मूवमेंट, पूरी सपोर्ट उस लेवल को रिटेस्ट नहीं किया, फिर दोबारा से मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ वही उसी लेवल में आप कंटिन्यू देख रहे हैं। अब आने वाले हफ्ते में हम क्या मूवमेंट देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर आप देखें तो एक अच्छी खासी मूवमेंट यहाँ पर आप देखें तो मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जा रही है, एक फेक ब्रेकआउट और दोबारा से फिर मार्केट कंटिन्यूसली अप ट्रेंड में यहाँ पर है। अब हम यहाँ पर एक रेसिस्टेंस में आ चुके हैं। यहाँ पर हमें देखना होगा मार्केट नीचे की तरफ मूवमेंट दे तो हमारे लिए एरिया जो रहेगा वह 1600 का रहेगा। अगर इस एरिया से ऊपर रहती है हम अप ट्रेंड देख सकते हैं और 1900 तक का लेवल यहाँ पर रिटेस्ट कर सकते हैं। अगर इस लेवल को ब्रेक करें फिर हम इस लेवल को रिटेस्ट कर सकते हैं और फिर बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। तो ऑब्जर्व करना होगा बीटीसी कैसे बिहेव करता है, क्योंकि बाकी पेयर भी उसी से कोरिलेटेड है यहाँ पर क्रिप्टो में। तो मूवमेंट यहीं से साफ ऊपर की तरफ ही चले या फिर थोड़ा नीचे की तरफ आपको रिट्रेसमेंट मिले, फिर आप यहाँ पर इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अगला पेयर गाइज हमारा यूएस थर्टी, यहाँ पर आप देखें तो मार्केट में हम सेकंड सितंबर में थे। मैंने कहा था हम एक सपोर्ट एरिया में यहाँ पर आ चुके हैं और एक रेंज भी यहाँ पर बन रही है। दो बार यहाँ पर इस लेवल को ये ब्रेक नहीं कर पाई और हमें देखना होगा अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेक करे तब हम बाय के लिए टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं, जो पिछले हफ्ते मैंने आपको बताया था। तो आप देखिए सेम मार्केट अभी उसी रेंज के अंदर रही है, कोई हमें नीचे की तरफ या ऊपर की तरफ ब्रेकआउट क्लियरली मिला नहीं है। अब नेक्स्ट वीक में यूएस थर्टी में हम क्या देख सकते हैं, तो आप यहाँ पर देखिए एक शार्प मूव ऊपर की तरफ मिला है और हम इस रेंज को यहाँ पर ब्रेक करते हुए नजर आ रहे हैं। तो अब एक रेसिस्टेंस एरिया में यहाँ पर अगेन हम आ चुके हैं। थर्टी वन सिक्स हंड्रेड हमारा ये लेवल होगा जहाँ से हम इसमें बाय के लिए देख सकते हैं। वो कंटिन्यूसली यहीं से जाए थर्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड तक का टारगेट हम यहाँ पर देखेंगे और वो यहाँ नीचे डाउन में आए इस लेवल के आसपास दोबारा से फिर हम इसमें बाय की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। तो यूएस थर्टी मैं ऑब्जर्व करना चाहूँगा क्या ये यहीं पर रेंज बनती है या मार्केट इस लेवल को ब्रेक करती है या नहीं। ब्रेक करे बाय की अपॉर्चुनिटी देखें, फिर तो हम थर्टी थ्री टू हंड्रेड का टारगेट देखते हैं। रिट्रेसमेंट करके आए, आप टारगेट पहला यहीं पर रखिए क्योंकि ये रेंज फॉर्म हो सकती है, रेंज ब्रेकआउट करती है, फिर हमारा टारगेट थर्टी थ्री टू हंड्रेड रहेगा। अगला पेयर यूएस हंड्रेड, यहाँ पर आप देख सकते हैं अगेन ये भी एक रेंज में यहाँ पर बन रहा था और इसी रेंज के अंदर यहाँ पर मार्केट मूव कर रही है। और मैंने कहा था अगर ब्रेक करे फिर हम इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देखें। तो सेकंड सितंबर के बाद मार्केट इसी लेवल को यहाँ पर मार्केट इसी रेंज में जिगजैग करती ही नजर आ रही है। अब नेक्स्ट वीक हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, एक शार्प मूव ऊपर की तरफ हुआ है। अगेन हम टू ट्वेल्व थाउजेंड टू हंड्रेड ये हमारा जो है एक जोन है, अगर मार्केट इससे ऊपर रहती है हम इसमें बाइक के लिए देखेंगे। अभी मार्केट इस लेवल में आ चुकी है, एक्सपेक्ट करते हैं क्या मार्केट रिट्रेसमेंट दे, इस लेवल तक आए, बाई की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। पहला टारगेट आपका ट्वेल्व थाउजेंड 752 या फिर 13,187 या यहीं से मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाए, आप यहाँ से इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी कर सकते हैं। अगर इस लेवल को ब्रेक करें हम दोबारा से इस लेवल को रिटेस्ट कर सकते हैं, फिर हमें कोई बाई की अपॉर्चुनिटी मिले तो फिर हम उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो गाइस ये मेरे इस हफ्ते का फोरकास्ट। अगर आपको इससे कुछ हेल्प मिल रही है please like the video, share कीजिए, कमेंट कीजिए। फॉरेक्स पेयर का फोरकास्ट मैं पहले ही बना चुका हूं, आप उस वीडियो को देख सकते हैं, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। और ब्रोकर के लिए जैसे मैंने बताया हुआ है Forex Salary कनेक्ट पर आप वहां पर जा सकते हैं, जो ब्रोकर मैंने रिकमेंड किए हैं आप यहाँ पर उनमें अकाउंट खोल सकते हैं, लिंक दिए हुए हैं, आप मेरी मेंबरशिप में यहाँ पर अकाउंट खोल सकते हैं। कोई प्रॉब्लम आती है आप मुझे यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो अभी के लिए धन्यवाद, थैंक यू, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Please like the video, share कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Good bye.